जब पिछले साल हम रमजान के महीने में इफ्तारी बांट रहे थे तो हमने देखा कि एक बच्ची नमक पानी से रोजा बोल रही थी वो देखके बहुत दुख हुआ और हमने सोचा कि हम दिल्ली NCR के जादा से जादा स्लम्स में इफ्तारी पहुचाएंगे उन बच्चों को रमजान पर ये खुसिया माटेंगे वोईस अफ स्लम्स तकरीवन चार वर्स से हर बार रमजान के महीने में जुग्य जौपड़ी में रहने वाले बच्चों तक इफ्तारी पहुचाता है इस बार भी हमारी कोशिस है कि 700 से 1000 बच्चों तक खाना पहुचाया जाए हमने अपनी किचिन नौइडा में बनाई हुई है जहां पर खाना प्रिपेर करके वैन के द्वारा दिल्ली एंसियार के अलग-लग स्लम्स में जाकर हम लोग प्रते एक دिन खाना बाटते है जब हमारी वैन एक जगह जाके खड़ी होती है वहाँ पेहले से ही बहुत बड़ी लाइन लगी होती है और हम अपना खाना बाटना सुरू करते है लेकिन फिर हम देखते हैं कि हमारा खाना खतम हो गया और लाइन अभी भी बाकी है अगर आपकी हमें थोड़ी सी भी मदद मिल गई बहुत सारे स्लम्स में जाकर आपका रमजान का प्यार उन तक पहुचा सकते हैं आपकी जकात उन तक पहुचा सकते हैं ग्रॉसरी, फल फ्रूट, दूद ऐसी चीजों की नीड है जिससे कि हम ये सामान उन बच्चों तक पहुचा सकते हैं आपकी की गई छोटी सी मदद इन बच्चों की जिन्दिकी में बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकती है